सब्सक्राइब कीचिए उतकर गेमिंग चैनल को और बेल आइकन को दबाए लाटेश टेक्नोर्योंसी और गेमिंग वीडियो सब सब बेल पाने के लिए दोनों ही कप्तान और मैच रेफरी मैदान के बीचों बीच एक अच्छा टॉस जीता इनको परिस्थितियों का लाब उठाते हुए योजना के अनुसार खेलना होगा और ये हैं वो खिलाडी जो दोनों टीमों के लिए आज के मैच में खेलेंगे एक रोमांचक मैच फिल्डिंग टीम ने कमर कसली है और तयार है ये है सलामी बल्ले बास दरशक उनका पूरे जोरो शोर तेज गेन बास को लाया जा रहा है इस चोर से इनिंग की पहली गेन का सामना करते हुए पहला रन टेजी से दोड़ते हुए दूसरे रन की कोशिश होनी चाहिए जाए रानिंग बिट्वें दो रिगेट्स बहुत युंदा रही है दोनों बल्ले बासों के बीच तरनाग के और सीथा बल्ले बास के शरीप के लगी इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुत ही सूजबूज और नियन तरन के साथ गेन बाजी करनी होगी यहाँ अब वामे उठा दिया है और के रन कोई मौका नहीं था वहाँ फील्डर के पास और वो सिर्फ बॉल को जाते हुए देख सकते थे अब पता नहीं भाईया यह गेन कहा जाएगी बिल्कुल चक्मा खा गये हैं वहाँ तर्बे बढ़ानी कोशिश में इनकी फील्डिस्मेट तो मानो वो जी जी नहीं चक्रव्यू रचा रखी है इसे फॉर्म में खेल रहे हैं जैसे अंग्रीजी में कहते हैं फॉर्म ओफ इस लाइफ वाह क्या बात है बहुत ही तेज परार कैट ज़रूर था पर यहां गेमबास की में तारीफ करनी होगी दूसरी ओवर की शुरुआत यहां स्पिनर से करवाया जा रहा है बल्लेबास नहीं केंद खेलने के लिए पूरी तरह तयार यह सहीद हमसे नहीं खेला है और फील्डर पकड़नेंगे इसको एक लंबा रास्ता तैकर रहे हैं पवेलियन की ओर जाते हुए टीप एक्स्ट्रा कवर पे फील्डर मौजूद क्या तुभी केर दिया है दो रंगी कोशिश होगी यहां रंइंग बिट्वीन दो विगेट्स बहुत हुंदा रही है दोनों बल्ले बाजों की बीच दो रंगा कॉल बहुत ही बड़ी है ताल मेल दोनों बल्ले बाजों की पीच में अच्छी रंगी मिट्वीन दो विगेट्स जिस तरह आचकल स्पिनर की दुलाई करते हैं यह क्या लगता है आपको कितने चक्चे मारेंगे इस ओर में अवा में केल दिया था ठीक तरह टाइम नहीं कर पाय थे यहां और यह आउट पूरी तरह चक्चे मारेंगे इस पारी की आखरी गेंदाती हुई कहली पारी की समापती लक्ष्यो सामने है और सलामी बल्ले बास पवेलिन की और जाते हुए रनों का पीछा करने की पूरी तैयारी और यह आ रहे हैं दो अमपायर्स फील्डिक इस कड़े मुकाबले के लिए हम तैयार हैं छील्ना प्वे पूरी बास ग्ष्यो सामने हैं काफी रोचत फील लगा है कप्तान में इसे तो जड़ दिया चार्थ बहुत की आक्रामक बल्ले बास है ये विश्व क्रिकेट में बढ़ी अधरिया किसे चुड़ा बल्ले बास है ये बहुती कटिन फील्ड है गेंद बास ही करने के लिए गेंद बास को अपनी लाइन और लेंथ बड़ी सठीक रखनी होगी फाइट बॉल सीधा फील्डर के हाथ में कोई रन नहीं फील्डर है कवर पर फाइट फील्डर के हाथ में कोई रन नहीं जो मदद इस गेंद बास को इस शोर से मिली है जायज है कि ये उनका फेवरिट एंड होगा 22 फ़र नहीं वहाँ बाल सीधा फिल्ड के हाथ में बहुत ही आकरामक फिल्ड लगा रखी है विकेट की तलाश में ये एक बहुत ही अच्छी रन्नीती हो सकती है पॉर दूसरे स्योट पे भी तेज के इंवास को ही लाया जा रहा है बल्ले बाज अपनी पहली गेंगी तैयारी करते हुए क्याप में खेलने का प्रयास लेक इंफीलर मिले वहाँ पास क्या सबर्दस्ट मैच या हो रहा है रोमान से बर्पूर दर्शक बीस्ट उटस्टर की प्रिकेट कम बजा उठा रहे है अच्छा शॉट खेला सिंगल के लिए रणिंग बिट्वीन दो विगेट्स बहुत ही उमधर है दोने बल्ले बाजों के बीच जब जादा फील्डर्स बाउंडरी की रक्षा कर रहे हो न तो बल्ले बास को सिंगल्स तोफे की रूप में मिलते हैं फील्डर है कवर पर उठा के केल दिया है गैप में गई और वेतरीन चोका ये एक ऐसे बल्ले बास है जो ग्राउंड के किसी भी कौने में मार सकते हैं चलिए देखते हैं अगली गेन कहां मारेंगे पिछले कुछ मैचों में वहती वे रहमी से दुलाई किया है फास बोलर्स की इनोंने जब देखते हैं गे उठाउचे दोर्स का आपस्ट कुछ में मार सकता है थे फास्ति वास्तों इस वेच्वात्यू में आराइगे जो नब गईस दुलाए जो आपस्टा कर शाओट खाउज दुलाए